हेलो दोस्तों, technical mastermind में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। दोस्तों, आपने देखा ही होगा जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना होता है वो स्लो होने लग जाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको फ़ोन की कुछ ऐसी सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ जिससे कि आपका phone hang ना हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में जितनी भी इंटरनल एप्लीकेशन है जिनको आप यूज़ नहीं करते हो, उनको यहाँ पर होल्ड करके क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक डिसेबल का ऑप्शन मिलेगा, उनको डिसेबल कर देंगे आप। इससे आपके फ़ोन की इनबिल्ड एप्लीकेशन है जो फालतू में रैम पर लोड डाल रही है वो अब डिसेबल हो जाएगी और आपकी रैम लोड नहीं लेगी। इससे ना ही इंटरनेट खर्च होगा और ना ही बैटरी खर्च होगी। इससे आपका फ़ोन तेजी से काम करने लगेगा। चलिए दोस्तों, दूसरी सेटिंग कौन सी है जो phone hang होने से रोकेगी। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको सॉफ्टवेयर अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना और फिर आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिलती है, डाउनलोड सॉफ्टवेयर अपडेट ऑटोमेटिकली। दोस्तों, यह सेटिंग आपके मोबाइल में ऑन रहती है, इसको आपको ऑफ कर देना है। इससे आपके फ़ोन को इंटरनेट मिलने पर आपका फ़ोन ऑटोमेटिक अपडेट नहीं होगा और आपका जो प्रोसेस है वो फ्री रहेगा। तो दोस्तों, तीसरी सेटिंग भी बहुत ही यूज़फुल है, ध्यान से सुनना। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है और फिर आपको सबसे नीचे अबाउट फ़ोन में जाना है। जैसे ही आप अबाउट फ़ोन पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन। इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा बिल्ड नंबर। इस पर दोस्तों आपको सात बार क्लिक करना है और बैक आना है। यहाँ दोस्तों आप देखेंगे आपके फ़ोन में एक नई सेटिंग आ चुकी है जिसका नाम है डेवलपर ऑप्शन। दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो आपको थोड़ा नीचे जाना है, थोड़ा और, फिर आपको यहाँ पर तीन सेटिंग दिखाई देगी, इनको आपको ऑफ कर देना। पहली सेटिंग है विंडो एनिमेशन स्केल, दूसरी ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल और तीसरी एनिमेटेड डायरेक्शन स्केल। तो चलिए पहली सेटिंग को ऑफ करते हैं। यह देखिए ऑफ कर दी है मैंने। अब दूसरी की बारी, इसको भी ऑफ करनी है और तीसरी भी ऑफ रखनी है। और फिर मैं बैक जाकर कोई एप्लीकेशन ओपन करता हूँ। यहाँ पर देखिए जैसे मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन करता हूँ तो देखिए कितना फास्ट ओपन हो रहा है। इन सेटिंग से आपका फ़ोन नए फ़ोन जैसा काम करने लग जाएगा, बिल्कुल भी हैंग नहीं होगा और पूरा फास्ट चलेगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।